हलो फ्रेंड्स आज मैं आपको गोल्ड एन सिल्वर में इन्वेस्ट करके पैसे कमाने की बहुत ही सिंपल स्ट्रेटजी बताऊंगा ये स्ट्रेटजी सीधे साथे इन्वेस्टर्स के लिए है जिनको ट्रेडिंग का ज़्यादा नौलेज नहीं है गोल्ड और सिल्वर में इन्वेस्ट करने के लिए आपको सबसे पहले ये ध्यान रखना होगा कि कभी भी गोल्ड और सिल्वर को टॉप पर या टॉप के आसपास नहीं लेना है और कभी भी फ्यूचर नहीं खरीदना है इनको हमिशा कम प्राइस पर खरीदना है अब मैं आपको स्टेटजी बताता हूँ इसके लिए आप सिल्बर बीस एंड गोल्ड बीस या इनके एटीएफ में निवेस कर सकते हैं सबसे पहले आप इनके डेली चार्ट पर 20 EMA एंड 200 EMA सेट कर लिजिए इसमें सबसे पहले प्राइस 20 EMA को नीचे साइड ब्रेक करेगा उसके बाद 200 EMA को ब्रेक करेगा फिर जब 20 EMA 200 EMA के नीचे चला जाएगा फिर 20 EMA, 200 EMA के नीचे चला जाएगा और प्राइस सबसे नीचे चला जाएगा जैसा चार्ट में दिख रहा है सबसे नीचे प्राइस होगा उसके उपर 20 EMA होगा और सबसे उपर 200 EMA होगा तब आपको इन्वेस्ट करना स्टार्ट करना है आप जो भी अमाउंट इन्वेस्ट करना चाहते हैं उसको बराबर चार पार्ट में डिवाइड करें और चार वार में इन्वेस्ट कर दें जब तक प्राइस 200 EMA एंड 20 EMA दोनों के नीचे हैं तब तक आप इन्वेस्ट कर सकते हैं अब प्राइस कब बुक करना है ये मैं आपको बताता हूँ जब प्राइस उपर आने लगेगा तब आप देखोगे कि सबसे उपर 20 EMA होगा और उसके नीचे 200 EMA होगा जब तक प्राइस 20 EMA के उपर है तब तक आप इन्वेस्टेट रहोगे जब प्राइस डेली चार्ट में 20 EMA को नीचे ब्रेक कर देगा तब आप अपना प्रॉफिट बुक करके बाहर आ सकते हैं तो ये सबसे सिंपल भी धी थी जिससे कि आप सिल्वर और गोल्ड में इन्वेस्ट करके इजीली पैसा कमा सकते हो ज़्यादा नॉलेज की जरूरत नहीं है थेंक्यू अगर आपको अच्छा लगा है वीडियो तो आप लाइक और सेयर जरूर करें थेंक्स